अचानक घर में मेहमान आ गए और घर में तो सब्जी है ही नहीं, अब क्या खिलाएं मेहमानों को? प्याज टमाटर है तो चलिए फिर बहुत मज़ेदार सी सब्जी बनाते हैं कि एक बार आपके मेहमान ये वाली सब्जी खा लेंगे ना तो फिर कहेंगे कि जब भी हम आए ना तो आप यही सब्जी बनाएं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले तो पूरी रेसिपी को फॉलो करना होगा। नमस्कार, मैं अंकिता और आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने Masti Bhari duniya food channel में। तो इसके लिए हमने कढ़ाई रख दी है, कढ़ाई में हमने डाल दिया है तेल। तेल आप कोई सा भी यूज़ करते हैं, यहाँ पे सरसों का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब उसके बाद प्याज को इस तरीके से स्लाइसेस में आपको कट करना है, टमाटर को भी उसी तरीके से सेम प्रोसेस से कट करना है और उसको क्या करना है, बस दो से तीन मिनट तक आपको इसको पकाना है। मतलब प्याज को ट्रांसपेरेंट होने तक आपको कुक करना है, टमाटर को थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक इसको फ्राई करना है इसको बस। अब इसको फटाफट से आप निकाल लीजिए। ये सब्ज़ी इतनी मज़ेदार बनती है, प्याज और टमाटर, बस प्याज टमाटर। वैसे तो सब्जियों में प्याज टमाटर बन पड़ता है, लेकिन आज प्याज टमाटर की ही सब्ज़ी बनेगी। अब बचे हुए तेल में आप खड़े मसालों का तड़का लगा दीजिए। मैंने आधी चम्मच जीरा डाल दिया, लौंग के कुछ दाने डाल दिए, दालचीनी, एक इलायची बड़ी, एक इलायची छोटी, और फिर मैंने यहाँ पे भर भर के डाल दिया है लहसुन, तेज़पत्ता, हरी मिर्च और जो धनिया की पत्ती का डंठल होता है ना, असली फ्लेवर तो उस डंठल में ही होता है और वो हम फेंक देते हैं, फेंकेंगे नहीं, आज उसको भी डालेंगे। अदरक एक इंच डाल दिया हमने, काजू डाल दिया है, मगज के बीज डाल देने हैं आपको, और प्याज और टमाटर को इस तरह स्लाइसेस में कट करके डाल देना है आपको। अलग से ये प्याज और टमाटर मैंने लिया है, जो फ्राई किया है उसको मैंने अलग रखा है। अच्छा, आपके पास मगज़ के बीज नहीं है, काजू है तो काजू की मतलब यहाँ मैंने पाँच छः काजू लिए हैं, आप आठ दस काजू ले लीजिए। अगर आपके पास काजू नहीं है, मगज़ के बीज है तो मगज़ के बीज ही थोड़ी सी क्वांटिटी उसकी बढ़ा दीजिए। मतलब यहाँ मैंने डेढ़ चम्मच लिया है, आप दो चम्मच ले लीजिए। इनको आपको क्या करना है, मतलब थोड़ा सा भुनना है और इसको पकाना है, मतलब कि जैसे कि अस्सी परसेंट तक ये कुक हो जाना चाहिए, इतना आपको इसको भुनना है। अब इसको क्या करना है, तेल को निचोड़ के और बाकी जो प्याज टमाटर वगैरह है सबको मिक्सर में डाल के एक प्यूरी बना लेनी है आपको इस तरीके से। बचे हुए तेल को गर्म करना है और अच्छी तरीके से, और सारे मसालों को इसमें ट्रांसफ़र कर देना है आपको। बस अब आपको क्या करना है, सारे मसालों को निकाल लेना है और उसमें डाल देना है और फिर इसको थोड़ी देर इसकी भुनाई करनी है। मतलब वैसे तो ये भुन चुका है, पर इसकी थोड़ी सी भुनाई और हम करेंगे ताकि एक अच्छा सा कलर आए, अच्छा सा टेक्सचर आए, अच्छा सा फ्लेवर आए इसमें। अब हम डालेंगे इसमें कुछ खड़े मसाले। जैसे मैंने एक चम्मच जीरा पाउडर ले लिया है, एक चम्मच ही हमने यहाँ पे धनिया पाउडर ले लिया है। अब हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च ताकि जो है इसका फ्लेवर, सॉरी टेस्ट, जो कलर इसका है वो थोड़ा देखने में बहुत अमेजिंग सा लगे। हल्दी पाउडर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नमक तो ज़रूरी ही ज़रूरी है यहाँ पे। और अब हम डाल रहे हैं एक चम्मच यहाँ मैंने किचन किंग मसाले का इस्तेमाल किया है। आप कोई सा भी गरम मसाला जो घर में इस्तेमाल करते हैं वो डाल दीजिए। अब इनको क्या करना है, थोड़ा सा और भुनना है जब तक कि ये तेल ना छोड़ दे। तो देखिए ये तेल छोड़ दिया है। अब मैंने लिया है ये जो है ना, ये घर की फ्रेश मलाई है, दूध के ऊपर मलाई पड़ी थी वो मैंने फटाफट से निकाली और उसको मैंने दो चम्मच है ये, उसको मैंने डाल दी सब्जी में। तो घर की ही चीज़ें हैं देखिए। तो क्या करना है, अब इसको अच्छी तरीके से भुनना है। कलर देखिए कितना प्यारा आया है ना, ये एकदम होटल रेस्टोरेंट वाला जो वो कढ़ाई पनीर, बटर पनीर वाला जो कलर होता है ना, वो वाला कलर यहाँ पे आ गया है। घर की चीज़ों से बनी है, सब्ज़ी कोई नहीं लगने वाली है। मस्त इसकी भुनाई करिए आप। इसकी भुनाई करने में आप कोई कंजूसी मत करिए, तेल अच्छी तरीके से छोड़ने लगे तब यहाँ पे हमने डाल दिया है पाँच से छः चम्मच के करीब में पानी। मुझे ग्रेवी ज़्यादा नहीं चाहिए थी, आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप पानी का यूज़ ज़्यादा करिए यहाँ पे। अब इसको डालने के बाद ना आपको थोड़ा सा इसको पकाना है। पानी डालने के बाद हल्का सा पकाइए। अब उसके बाद जो आपने प्याज और टमाटर को फ्राई करके रखा था ना साइड में, उसको यहाँ पे डाल दीजिए। अब आपको डालने के बाद इसको क्या करना है ना, थोड़ा सा इसको चलाना है और इसको ढक के पकाना है ताकि प्याज भी आपका अच्छी तरीके से पक जाए और टमाटर भी जो है अच्छी तरीके से पक जाए, क्योंकि वहाँ हमने पकाया थोड़ी ना था, बस इसको हल्का सा फ्राई किया था बस। और कलर इसका देखिए कितना बेहतरीन आया है, कितना मज़ेदार आया है, घर की चीज़ों से बनी है। अचानक मेहमान आ जाए या फिर घर में सब्ज़ी कभी नहीं होती है हमारे, ऐसा होता है कभी कि किसी टाइम ऐसा होता है कि हमारे घर में सब्ज़ी नहीं है, सिर्फ प्याज और टमाटर बचे हुए हैं, तो फटाफट से इसको आप बना सकते हैं। बहुत ही खाने में अमेजिंग सी रेसिपी है। और ये देखिए एक बेहतरीन कलर, एक बेहतरीन टेक्सचर आया है। खाने में इतनी स्वादिष्ट थी कि इसका स्वाद जो है ना, मतलब हमें भूले नहीं भूल रहा था। रोटी पराठे के साथ, चावल के साथ खाइए, पुलाव के साथ खाइए, इतनी बेहतरीन थी। ऊपर से थोड़ी सी धनिया की पत्ती से गार्निशिंग कर दी हमने। सब्जी तो हमारी बनके तैयार हो गई है। प्याज भी हमारा अच्छी तरीके से गल चुका है, टमाटर भी हमारा बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे पक चुका है। तो अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, देखिए कलर देखिए कितना बेहतरीन आया है, टेस्ट इसका बहुत अमेजिंग आया है। बाहर की कोई चीज़ें नहीं है, बस घर की ही चीज़ों से बन जाने वाली रेसिपी हमारी बनके तैयार हो गई है। तो जब भी कोई मेहमान अचानक में आ जाए तो बिल्कुल ना घबराए, ये वाली रेसिपी बनाए और उनको खिलाए और फिर उनसे खूब सारी तारीफ़ें पाए। अगर आप नए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें और अगर आप मेरे पहले से ही सब्सक्राइबर हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें।